So hello everyone, this is Eliezer Phineas and you are watching Elezar Educational Academy. तो भाई गुज़िश्ता इतने टाइम से मुझे इतनी ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही थी कि सर प्लीज़ Target Paper का सॉल्यूशन आप डाल दें। तो जैसे कि आपको पता भी है कि मेरा बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल होता है, मैं वैसे ही पढ़ाता हूँ और उसको ऑनलाइन भी आपको पता है कि चल रही होती हैं वीडियोस, डेली बेसिस पर आ रही होती हैं, तो बहुत ज़्यादा ये ना बहुत ज़्यादा बिजी शेड्यूल हो जाता है और बहुत ज़्यादा टफ टाइमिंग की होने की वजह से मैं काफ़ी टाइम से जो Target Paper के सॉल्यूशन है जिसका मैंने वादा किया था मैं नहीं डाल पा रहा था। तो अपने वादे को निभाते हुए आपका टीचर आपके सामने हाजिर है। आज जितने भी हमने जो हमने Target Paper किया था लॉन्ग शॉर्ट और रीजनिंग क्वेश्चंस का, आज सारे मैं Target Paper का डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन दूंगा और जितने भी आंसर्स हैं वो सारे आपको मैं प्रोवाइड करूंगा। तो आपने वीडियो को स्किप नहीं करना, अगर आपने वीडियो स्किप की तो इसमें आपका बहुत ज़्यादा नुकसान होगा, आप चीज़ों को समझ नहीं पाएंगे, क्योंकि मैं बहुत सारी चीज़ें आपको समझाऊंगा और अच्छे से गाइड करूंगा। तो वीडियो स्किप करेंगे तो आप बहुत ज़्यादा नुकसान उठाएंगे। ठीक हो गया। तो आपने क्या करना है, आपने वीडियो को स्किप नहीं करना। तो आज की इस वीडियो में जितने भी वो जो Target Paper था ना हमारा सेकेंड ईयर ZOOLOGY का, हम सेकेंड ईयर ZOOLOGY के Target Paper को आज हम लोग कम्प्लीटली सॉल्व कर लेंगे। तो अब मैं वीडियो तो स्टार्ट करने लगा हूँ, लेकिन इससे पहले मैं आपको ये बताता चलूँ कि जितने भी आंसर्स हैं ये हंड्रेड परसेंट गारंटेड आंसर्स हैं और जब आप ये याद कर लेंगे तो आपको हंड्रेड परसेंट फुल मार्क्स मिलेंगे। और इतना ये डिटेल में लिखा है और इतनी ज़्यादा कॉन्सेप्चुअल बातें लिखी हुई हैं मैंने कि आपका एक मार्क भी नहीं काट सकता कोई भी एग्जामिनर, अगर आप बिल्कुल एज it is याद कर लेते हैं। तो सेकेंड ईयर ZOOLOGY का Target Paper अपलोड हो रहा है। तो जो हमारा अगर हाँ, और एक और बात कि अगर किसी स्टूडेंट ने हमारा सेकेंड ईयर ZOOLOGY का Target Paper नहीं देखा तो उसमें हमने प्लेलिस्ट बनाई हुई है first year and second year target papers 2023 के नाम से। तो आप वहां जाकर सबसे पहले सेकेंड ईयर ZOOLOGY का Target Paper देखें। अगर किसी ने पहले Target Paper देखा हुआ भी है तो आपने क्या करना है, आपने सबसे पहले आप Target Paper की वीडियो में जाएं, वहां पर अपना Target Paper पहले जो जो Target Paper में क्वेश्चन आंसर्स लिखे हैं वो अपनी कॉपी में नोट डाउन करें और फिर इस वीडियो में आएँ, ताकि जितने भी सवालात हैं उसके उसके सामने आप टिक लगाते रहें कि जितने भी हैं सवालात वो सारे हो गए हैं। बाकी मैं अभी लाइन वाइज जितने भी Target Paper में इंक्लूडेड हैं आपको लाइन वाइज सारे जो हैं सारे आंसर्स मैं आपको प्रोवाइड करूंगा, उसकी डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी होगा, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा। तो हमारा जो पहला सवाल था, अब अगर आपने लिख लिया है, हमारा जो 2ndyearzoology का Target Paper था अगर आपने लिख लिया है तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम लॉन्ग क्वेश्चन आंसर से स्टार्ट कर रहे हैं। तो लॉन्ग क्वेश्चन आंसर में जो पहला हमारा सवाल था, explain the various steps involved in recombinant DNA technology and draw neat and label diagram. मैं यहाँ पर अपना Target Paper भी रख देता हूँ ताकि आप अच्छे से समझ जाएं। तो पहला सवाल कौन सा था? पहला सवाल था explain the various steps involved in recombinant DNA technology and draw neat and label diagram. तो भाई सबसे पहले तो आपने डायग्राम बनानी है रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की। तो ये जो आपके सामने बनी हुई है ये रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी की डायग्राम है, तो इसको आपने अच्छे से बना लेना है। फिर ये ये एक लॉन्ग सवाल है, तो जब सवाल की जानिब बढ़ते हैं तो मैं थोड़ा उसको जूम कर लेता हूँ। मैंने इसको कम जूम इसलिए किया हुआ था कि उसमें ताकि डायग्राम जो है वो पूरी नज़र आ सके। तो ये जो है आपका, ये देखें, ये सवाल है आपका explain the various steps involved in recombinant DNA technology, जो कि चैप्टर नंबर 9 बायोटेक्नोलॉजी से ये ये इसका सवाल का लिंक है। तो सबसे पहले तो आपने स्टेप्स लिखने हैं रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी के। याद रखिएगा कि चार स्टेप्स होते हैं, preparation of recombinant DNA molecule, फिर insertion of DNA into host cell, multiplication and production of host cells with r DNA in it, and fourth जो है वो है selection of bacteria with required gene. अच्छा, तो आज की इस वीडियो में मैं कंप्लीट तो देखें, अगर मैं एक एक सवाल कंप्लीट एक एक लाइन अगर मैं आपको एक्सप्लेन करने पे आ गया ना, तो ये वीडियो इतनी लंबी हो जाएगी, इतनी लंबी हो जाएगी, तकरीबन ये तकरीबन 10 घंटे तक ये वीडियो पहुंच जाएगी। तो आ, मैं आपको एक एक लाइन नहीं एक्सप्लेन कर सकता, बाकी आंसर्स प्रोवाइड करना मेरा काम है। जितने भी मैं आपको वो डिटेल्ड एक्सप्लेनेशंस हैं वो भी मैं आपको दूंगा। तो आज की इस वीडियो में मैं आपको जस्ट ओवरव्यू दूंगा। तो सबसे पहले जो चार स्टेप्स हैं ये आपने लिख लेने हैं स्टेप्स के नाम, फिर आहिस्ता आहिस्ता फिर स्टेप्स को डिटेल में लिखना है। तो यहाँ से आपका जो है, यहाँ से आपका आंसर स्टार्ट होता है स्टेप्स की हेडिंग डाल के। फिर ये प्रेपरेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए, ये देखें, ये ये सारा आपने लिखना है। जो प्रेपरेशन ऑफ रिकॉम्बिनेंट डीएनए है तो इसके लिए कुछ बेसिक टूल्स रिक्वायर होते हैं, जैसे कि vector, restriction enzyme, DNA ligase enzyme. फिर आपने वेक्टर को एक्सप्लेन करना है, उसकी एग्जांपल देनी है। फिर आप देखें ये जो है ना, आप ऐसा करें कि देखिए मैं आपको ये पूरी आपको स्क्रीन के सामने विजिबल हो रहा है पूरा आंसर, तो आप ऐसा करें कि आप इसका ना इसको वीडियो को पॉज कर, अभी तो आप देखें अभी आपने नहीं करना ये पॉज वगैरह, अभी आपने सिर्फ पूरे Target Paper को समझना है, पूरे आंसर्स को समझना है। फिर जब आप बाद में जब आप पूरी वीडियो देख लेंगे तो फिर जाके आपने क्या करना है, आपने वीडियो को पॉज करके आपने ये सारे जो आंसर्स हैं ये लिख लेने हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गए होंगे, लेकिन फ़िलहाल आपने ऐसा नहीं करना कि पॉज कर करके करेंगे तो इसमें आपका बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप पूरे वीडियो को देख लें, अच्छे से समझ लें, फिर जाके आप जब लिखने पे आएंगे तो फिर आप वीडियो को पॉज कर करके आप लिख सकते हैं, ठीक है। वेक्टर को कर दिया, फिर उसकी एग्जांपल लिख दी, फिर जो सेकंड टूल था रिस्ट्रिक्शन एंजाइम था, सॉरी प्लाज्मिड को कर दिया, फिर सेकंड जो था वो था रिस्ट्रिक्शन एंजाइम, तो फिर रिस्ट्रिक्शन एंजाइम को हमने एक्सप्लेन किया। फिर हम जब नेक्स्ट पेज की जाने बढ़ते हैं, फिर थर्ड डीएनए लाइगेस एंजाइम की जाने, फिर जो हमारा स्टेप नंबर टू आ जाता है insertion of R D N A into host cell. मैं बार बार बता रहा हूँ कि मैं इसलिए नहीं एक्सप्लेन कर पा रहा क्योंकि अगर मैं एक एक सवाल बहुत ज़्यादा एक्सप्लेन करूँगा, एक एक लफ्ज़, देखिए मैं करने को तो कर सकता हूँ, लेकिन फिर ना ये बहुत लंबी वीडियो हो जाएगी, दस बारह घंटे की वीडियो हो जाएगी, क्योंकि हमने सारे लॉन्ग भी कवर करने हैं और शॉर्ट भी सारे कवर करने हैं हमारे इस Target Paper के, तो इसलिए सारे मैं वो एक्सप्लेन नहीं कर सकता। तो इंशाल्लाह कि अभी तो नहीं, लेकिन फ्यूचर में ज़रूर हर एक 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 आंसर की एक्सप्लेन डिटेल में वीडियो आएगी, ठीक है। बाकी फिर इस चैप्टर वो सॉरी स्टेप नंबर टू लिख लिया, फिर स्टेप नंबर थ्री की बारी है multiplication of host cells with R D N A in it. तो ये एक लंबा चौड़ा ये इसका पॉइंट है थर्ड स्टेप का, ये आपने लिख लेना है। और फिर हम लोग फोर की जाने बढ़ते हैं, step number four selection of bacteria with required genes. तो यहाँ पे शायद हमारा, हाँ यहाँ पे जाके हमारा ये, ये जो है आंसर है ये ख़त्म हो जाता है। और ये मेरे से गलती हो गई थी कि मैंने पहले डायग्राम नहीं बनाई, तो ये आपने सबसे पहले डायग्राम बनानी है, फिर जाके आपने स्टेप्स लिखने हैं, ठीक है। यही देखें कुछ बातें होती हैं जो कि समझना नहायत लाजमी होता है, और जो बच्चे इसको स्किप करते हैं या आगे बढ़ाते हैं वीडियो को तो वो ये बातें समझ नहीं पाते, और फिर वो जब बोर्ड का पेपर होता है तो वो कन्फ्यूजन में ही रहते हैं। तो अगर आप चाहते हैं कि आप कन्फ्यूजन में नहीं, नहीं रहें तो आपने हंड्रेड परसेंट इसको समझना होगा। तो ये तो हमारा क्वेश्चन नंबर वन हो गया हमारा जो लॉन्ग का रिकॉम्बिनेंट डीएनए टेक्नोलॉजी का। फिर जो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास आता है, नेक्स्ट क्वेश्चन है how do homeotherms maintain their body temperature during hot and cold season. तो अब इसके आंसर की जानिब हम लोग बढ़ते हैं। तो भाई सेकंड है how do homeotherms maintain their body temperature in hot and cold environment या कोल्ड टेम्परेचर। तो इसका जो आंसर है वो आपकी स्क्रीन के सामने वाजिया है। देखें सबसे पहले आपने क्या लिखना है, मैकेनिज्म ऑफ Mechanism of thermoregulation in cold temperature. तो एक सेकेंड में, तो सबसे पहले आपने लिखना है mechanism of thermoregulation in cold temperature. सबसे पहले कोल्ड टेम्परेचर, फिर उस पर हॉट टेम्परेचर पे आएंगे। तो दो मेथड्स होते हैं कैसे जो होम्योथर्म्स हैं वो अपना कोल्ड टेम्परेचर में अपना बॉडी टेम्परेचर को मेंटेन करते हैं। सबसे पहले तो है फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म एंड सेकंड है सेकंड है बिहेवियरल मैकेनिज्म। तो सबसे पहले फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म की आपने हेडिंग लगानी है, फिर नॉन शिवरिंग थर्मोजेनेसिस। इसमें क्या नॉन शिवरिंग थर्मोजेनेसिस में इरेक्शन ऑफ हेयर आ जाता है, reduction in blood flow toward skin, ये सारे आंसर्स आपके सामने लिखे हैं, ये आपने याद करने हैं। फिर थर्ड पॉइंट आ जाता है सबक्यूटेनियस फैट एक्यूमुलेशन, तो ये आपके सामने ये आ जाता है। फिर जो फर्स्ट क्या था नॉन शिवरिंग थर्मोजेनेसिस, फिर बी पार्ट में आ जाता है शिवरिंग थर्मोजेनेसिस। तो नेक्स्ट पेज की जाने पड़ते हैं और इसमें इसमें नॉन शिवरिंग में तो हमने तीन पॉइंट्स पढ़े, अब देखते हैं कि शिवरिंग थर्मोजेनेसिस में कितने पॉइंट्स हैं। तो इसमें एक ही है बिहेवियरल प्रोसेस, तो यहाँ तक ये आपका कोल्ड टेम्परेचर का हो जाएगा। तो नेक्स्ट पे जब आएंगे तो फिर आएगा हॉट टेम्परेचर में कैसे होम्योथर्म्स अपना जो टेम्परेचर है उसको मेंटेन करते हैं। तो mechanism of thermoregulation in hot temperature, तो फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म सबसे पहले, अच्छा दो इसके स्टेप्स हैं, दो मेथड्स, ठीक है। जैसे उसमें दो मेथड्स थे, शिवरिंग मेथड और नॉन शिवरिंग, तो इसमें है इसमें है physiological mechanism and behavioural mechanism. तो सबसे पहले फिजियोलॉजिकल मैकेनिज्म की हेडिंग डाल के उसके पॉइंट्स लिखने हैं, फिर बिहेवियरल मैकेनिज्म की आपने हेडिंग डाल के उसके पॉइंट्स लिखने हैं। आगे देखते हैं कि मज़ीद आंसर है इसका कि नहीं। हाँ, मज़ीद भी इसका है और इसका जो आंसर है वो यहाँ तक है, ये है ना, ये हीट जनरेटिंग मैकेनिज़्म। तो यहाँ पे जाके आपका जो सेकंड वाला लॉन्ग क्वेश्चन है वो एंड होता है। देखिए अगर मैं आपको, आप देख रहे हैं ना वीडियो, तो जो जो बच्चा हंड्रेड परसेंट बिल्कुल बगैर स्किप किए वीडियो देख रहा है तो उसको समझ आएगी हाँ भाई यहाँ तक है। और बाकी जो ऐसे फजूल में स्किप करते रहते हैं तो वो फीवर वाला भी सारा याद कर लेंगे और जो कि ख़ता खाएंगे। और ऐसा ही होता है कि जो बच्चा ध्यान से दिल लगा कर सुनता है वही हमेशा कामयाब होता है। तो सेकंड हमने क्वेश्चन का भी आंसर देख लिया। अब हम लोग बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में, हम Target Paper के जाने बढ़ते हैं। तो हमने क्या किया, हमने ये होम्योथर्म्स वाला भी आंसर कंप्लीट कर लिया, जिस जिसको करते जा रहे हैं उसके सामने टिक लगाते जा रहे हैं। सेकंड वाला भी हो गया। और नेक्स्ट जो आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका Darwin's theory of natural selection. तो आए हम इस सवाल की जानिब बढ़ते हैं, इसके आंसर की जानिब।
तो Darwin theory of natural selection की जाने पड़ते हैं तो ये आपके पास इसका जो डिटेल आंसर है वो आपके सामने है। सबसे पहले आपने इंट्रोडक्शन लिखना है, जिसमें आपने चार्ल्स डार्विन के बारे में बताना है कि ये जो बुक इसने ओरिजिन ऑफ स्पीशीज़ लिखी उसमें जो थ्योरी ऑफ नेचुरल सिलेक्शन है उसको आपने वो करना है, एक्सप्लेन करना है। सबसे पहले फ़ीचर्स लिख लेते हैं, कौन कौन से हमने इंपॉर्टेंट फ़ीचर्स लिखने हैं। सबसे पहले है over production, struggle for existence, third पे हेरिडिटी और वेरिएशन, फोर्थ पे नेचुरल सिलेक्शन और survival of the fittest, and fifth पे आ जाता है फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्पीशीज़। और फिर आपने क्या करना है, जितने भी ये पांच पॉइंट्स हैं फिर आपने इनको डिटेल में एक्सप्लेन करना है। जैसे सबसे पहले देख लें, आपने ओवर प्रोडक्शन लिखा, ओवर प्रोडक्शन के बारे में लिखा कि ओवर प्रोडक्शन होती है। फिर आपने एग्जांपल्स दे देनी है कि जैसे कोड फिश है वो five to seven million egg देती है। फिर नेक्स्ट में जब आ जाते हैं कि हाउस फ्लाई जो है वो 120 अंडे देती है छः टाइम, गर्मियों में छः टाइम 120 अंडे देती है। फिर स्टार फिश मिलियन एग्स देती है एक साल के अंदर। और animal with the active breeding period of sixty years can produce six offsprings. और जो एलिफेंट है uh, वो अपने uh, जो पूरे ज़िंदगी है उसमें सिर्फ और सिर्फ छः बच्चे पैदा कर सकता है। तो जो ओवर रिप्रोडक्शन है तो इसका ये मतलब है कि ज़्यादा ज़्यादा तादाद में किसी भी स्पीशीज़ का या ज़्यादा तादाद में बच्चे होना जो कि नुकसानदेह होता है। Struggle for existence, struggle for existence फिर आ जाते हैं सेकंड पॉइंट। तो आपको पता है कि कंपटीशन होता है तमाम उसके इंडिविजुअल्स के दरमियान जितने भी स्पीशीज़ के होते हैं। और एक होता है इंट्रा स्पेसिफिक स्ट्रगल, सेकंड होता है इंटर स्पेसिफिक स्ट्रगल। देखिए मैं ना एक्सप्लेन नहीं एक एक लफ्ज़ कर पा रहा क्योंकि ये वीडियो की ड्यूरेशन बहुत ज़्यादा होगी, हमने बहुत ही सारे सवालात करने हैं, तो मैं मुख्तसर सी एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि आपको समझ आ गई होगी, क्योंकि देखिए मैं एक एक लाइन की एक्सप्लेनेशन दूंगा तो बहुत ज़्यादा टाइम लग जाएगा, इसी वजह यही वजह है कि मैं नहीं दे पा रहा आपको एक एक लाइन की एक्सप्लेनेशन। बाकी ये लिखा हुआ है आंसर, आप बाकी सारा देख सकते हैं, इसको पॉज करके आप बाद में लिख लीजिएगा जब पेपर आपका, सॉरी जब ये ये वीडियो जब ख़त्म होगी फिर। तो बाकी ए है इंट्रा स्पेसिफिक स्ट्रगल, बी है इंटरस्पेसिफिक स्ट्रगल, इन्वायरमेंटल स्ट्रगल। तो तीन किस्म की स्ट्रगल होती है, intraspecific, interspecific, environmental sorry environmental struggle. तो फिर आपने इन तीनों को भी एक्सप्लेन करना है, इंट्रा को, इंटर को और इन्वायरमेंटल स्ट्रगल को। फिर हम लोग नेक्स्ट पेज ही जाने पड़ते हैं। अभी तक हमने टू को एक्सप्लेन कर दिया, टोटल फाइव पॉइंट्स हैं। तो थर्ड हमारे पास पॉइंट आ जाता है वो है हेरिडिटी ऑफ वेरिएशन। फिर आपके पास आ जाता है question number four, natural sorry ये point number four, natural selection और सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट। तो इसमें ये बताया जाता है कि जो फिटेस्ट होता है वही सर्वाइव कर सकता है। और फिर आ जाता है फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्पीशीज़। तो ये फॉर्मेशन ऑफ न्यू स्पीशीज आपके पास फिफ्थ पॉइंट जो कि लास्ट पॉइंट है इस वाले सवाल का, यहाँ पर लिखा है to the formation of new species which Darwin called origin of species. तो यहाँ पे जाके ओरिजिन ऑफ स्पीशीज़ पे आपका ये वाला जो क्वेश्चन का आंसर है ये भी ख़त्म होता है, जो कि Darwin theory of natural selection था। तो अब नेक्स्ट क्वेश्चन हम देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है, तो इसके भी आगे हम टिक लगा लेते हैं क्योंकि हमने ये भी देख लिया। और बाकी नेक्स्ट जो क्वेश्चन है वो है what is pollution, describe air pollution. तो आए हम इस आंसर की जानिब बढ़ते हैं। अच्छा, जो हमारा क्वेश्चन है वो क्या है, describe pollution and sorry what is pollution, describe air pollution. तो सबसे पहले पॉल्यूशन को डिस्क्राइब कर लेते हैं। तो ये जो डेफिनेशन आपके सामने लिखी है कि पॉल्यूशन होता क्या है, pollution and undesirable change in the physical, chemical and biological characteristics, वो आप बाकी आप पढ़ सकते हैं। जो भी अनडिज़ायरेबल चेंज होता है, जो कि मतलब कि हमें बगैर बताए कोई चेंज आ जाता है, अपने आप जो चेंज आ जाता है उसको पॉल्यूशन कहा जाता है अकॉर्डिंग टू बायोलॉजी। तो ये आपने सबसे पहले यहाँ से लेके पॉल्यूशन तक आपने डेफिनेशन लिखनी है। देखिए मैं अभी प्रॉपर अगर नहीं भी बने हुए ना सवालात, तो मैं आपको बता रहा हूँ कि आपने कहाँ से लेके कहाँ तक करना है, प्रॉपर आपको एक्सप्लेन किया जा रहा है इस वीडियो में। तो वीडियो को विदाउट स्किप किए एंड तक लाजमी देखिएगा ताकि आपकी सारी कन्फ्यूजन ख़त्म हो सके। तो सबसे पहले आपने इसकी पूरी डेफिनेशन लिखनी है यहाँ पॉल्यूशन तक। फिर क्या लिखा है हमारे पास आंसर, फिर आंसर है कि डिस्क्राइब एयर पॉल्यूशन। तो ये टाइप्स ऑफ पॉल्यूशन की जानिब नहीं बढ़ेंगे, फिर डायरेक्ट हम लोग एयर पॉल्यूशन से स्टार्ट करेंगे। डेफिनेशन के बाद आपने क्या करना है, एयर पॉल्यूशन करना है। क्या एयर पॉल्यूशन क्या होता है उसकी आपने पूरी कंप्लीट डेफिनेशन लिख देनी है, आपकी स्क्रीन के सामने है। तो एयर पॉल्यूशन से होता क्या है, तो एयर पॉल्यूशन से देखिए अगर ये लॉन्ग का सवाल है ना, तो जाहिर सी बात है कि ये बड़ा सवाल तो होगा। फिर देखें तीन रिजल्ट्स होते हैं एयर पॉल्यूशन की वजह से, एक होता है एसिड रेन, सेकंड होता है green house effect and third होता है ओजोन लेयर डिप्लीशन। तो ये तीन चीज़ें हैं। फिर आपने एसिड रेन को आपने क्या करना है, एक्सप्लेन करना है। तो यहाँ से लेके यहाँ तक आप एसिड रेन को करेंगे। फिर हम लोग ग्रीन हाउस इफेक्ट पे आते हैं, जो सेकंड इसका पॉइंट है। नेक्स्ट पेज की जाने बढ़ते हैं, तो उस उधर ग्रीन हाउस इफेक्ट की जाने बढ़ते हैं। सॉरी, अभी हमने सिर्फ और सिर्फ उसकी हमने एसिड रेन का पढ़ा, तो उसके हम अफेक्ट भी पढ़ेंगे। तो टोटल इसके चार अफेक्ट्स रेस्पिरेटरी डिजीजेस करता है और बहुत सारे मेटल्स को, स्ट्रक्चर्स को डिस्ट्रॉय कर देता है जो कि आर्कियोलॉजिकल इंपॉर्टेंस के लिए होते हैं। और बाकी सारे आप पढ़ लें, मैं ज़्यादा इसको नहीं कर रहा।
ठीक हो गया। और इसके बाद आपने ये जो रिएक्शंस हैं वो लिख रहे हैं। और याद रहे कि मेरे से गलती हो गई थी कि मैंने पहले अफेक्ट्स लिख लिए और बाद में रिएक्शंस लिखे, तो ऐसा नहीं करना। तो इधर लिखा है ना, ये रिएक्शंस अफेक्ट्स से पहले लिखने हैं, तो सबसे पहले आपने ये रिएक्शंस लिखने हैं और फिर आपने ये अफेक्ट्स लिखने हैं। मुझे उम्मीद है कि समझ आ गई होगी आपको। फिर हम लोग लास्ट पॉइंट की जानिब बढ़ते हैं, जिसका नाम नहीं नहीं सेकंड सॉरी सेकंड पॉइंट जो है ग्रीन हाउस इफेक्ट, जिसको ग्लोबल वार्मिंग भी कहा जाता है। तो ये आपने कंप्लीट इसका पूरा पैराग्राफ लिखना है ग्रीन हाउस इफेक्ट का कि ग्लोबल वार्मिंग क्या होती है। फिर आपने इसके अफेक्ट्स लिखने हैं कि एग्रीकल्चर और सी लेवल्स को अफेक्ट करता है और ये इसकी वजह से हैवी रेनफॉल आता है, जिसकी वजह से सैलाब वगैरह और हरिकेन्स और टोर्नेडोज़ वगैरह आ जाते हैं। तो फिर आपने इसके इफ़ेक्ट्स लिखने हैं। फिर इसके बाद आ जाती है ओजोन लेयर। याद रखिएगा ये सारी एयर पॉल्यूशन का ही ये आंसर है। तो जब ओजोन लेयर के बारे में आ जाते हैं तो ओजोन लेयर की आपने पूरी एक्सप्लेन करना है कि ओजोन लेयर होता क्या है और जो ओजोन लेयर डिप्लीट हो रही है तो किस वजह से हो रही है। तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन है वो रेफ्रिजरेंट्स में उसमें गैस भरने के लिए जो होता है ना, जो हम बोलते हैं ना कि हमने फ्रिज की गैस कम हो गई तो गैस भरवानी है, तो वो जो गैस होती है वो क्लोरोफ्लोरो कार्बन होती है। तो जब वो आ, हवा में जाती है तो क्लोरोफ्लोरोकार्बन जो होता है वो ओजोन लेयर को डिस्ट्रॉय करता है, जिसकी आपको पता है कि ओजोन लेयर डिस्ट्रॉय होने की वजह से ही पाकिस्तान में जो साल ब साल है वो गर्मी में बहुत ज़्यादा इजाफ़ा होता जा रहा है। तो रीज़न ऑफ डिप्लीशन करना है तो ये क्लोरोफ्लोरो से लेके ओजोन तक ये रीज़न ऑफ डिप्लीशन हो जाएगा। फिर अगर डिप्लीशन हो रही है ओजोन लेयर की तो उसका हम पे क्या अफेक्ट पड़ रहा है, तो ये आपने बताना है। ये सामने आपके आंसर लिखा हुआ भी है। तो यहाँ तक आपका ये कंप्लीट आंसर है ये और मैनी ऑर्गेनिजम्स तक यहाँ पर आपका ये आंसर जाके कंप्लीट होता है। तो हमने ये वाला पॉल्यूशन वाला भी हमने क्वेश्चन कर लिया, तो इसके आगे भी हम टिक लगा दे, सॉरी ये ये है ना, तो इसके आगे हम टिक लगा देते हैं। बाकी है नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे सामने आता है, explain pituitary gland as master gland. तो आए हम इसकी जानिब, इस सवाल की जानिब बढ़ते हैं। तो अब जो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है उसमें आपने एक्सप्लेन करना है, आपका क्वेश्चन है explain pituitary gland as master gland. तो आपने यहाँ से जहाँ पर भी टिक लगाया हुआ है ना पिट्यूटरी ग्लैंड, यहाँ से आपने हेडिंग को स्टार्ट करना है और आपने बताना है कि पिट्यूटरी ग्लैंड क्या होता है। पी साइज्ड ग्लैंड होता है और that hang from the base of brain, ये सारा आपके सामने है तो आपको पता चल जाएगा कि ये आंसर सारा आपने लिख लेना है। देखिए यहाँ तक लिखा, फिर नेक्स्ट पेज ही जाने बढ़ते हैं। फिर आपने यहाँ से लिखना है most of the vertebrates including man has two lobes of pituitary gland.
पिट्यूटरी ग्लैंड के दो लोब्स होते हैं, एक एंटीरियर लोब होता है और दूसरा पोस्टीरियर लोब होता है, ये आपको पता होना चाहिए। फिर एंटीरियर लोब है, ये आपने सारा लिखना है। एंटीरियर लोब में बहुत सारे हार्मोन्स होते हैं, जैसे T S H thyroid stimulating hormone हो गया, फॉलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन, फिर ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन है, फिर एड्रीनो कॉर्टिको ट्रॉपिक हार्मोन है ए सी टी एच। तो ये चार हार्मोन्स है। फिर दूसरे भी हार्मोन्स होते हैं एंटीरियर लोब में, जैसे for example growth hormone, prolactic prolactin hormone, फिर है मीडियन लोब, मीडियन लोब है, फिर जाकर हमारे पास आता है posterior lobe of pituitary gland, जो कि शॉर्ट में भी अलग से आ सकता है। तो ये आएगा भी, मैंने टारगेट टारगेट पेपर में भी ये रखा हुआ है posterior lobe of pituitary gland. तो ए डी एच है, इसमें हार्मोन आ जाता है, ए डी एच मतलब एंटी ड्यूरेटिक हार्मोन हो गया। फिर ऑक्सीटोसिन है, फिर oxytocin the condition related to abnormal pituitary output. तो एबनॉर्मल अगर पिट्यूटरी आउटपुट है तो जिस इसकी वजह से अगर पिट्यूटरी ग्लैंड में कोई एबनॉर्मेलिटी आ जाती है तो जाइजेंटिज्म आ जाती है, मतलब कि बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा एबनॉर्मली लॉन्ग हाइट हो जाना। फिर एक्रोमेगली हो जाता है, ड्वार्फिज्म हो जाता है, तो ड्वार्फिज्म हो जाता है। और फिर ड्वार्फिज्म के बाद आपने यहाँ तक लिखना है, चाइल्डहुड तक, यहाँ तक आपने ये आंसर लिखना होगा। तो मैं आपको एक बार फिर समझा देता हूँ कि आपने कहाँ से कहाँ तक ये आंसर लिखना है, ताकि आपको कोई भी कंफ्यूजन ना हो। तो ये आप देख सकते हैं, फर्स्ट ऑफ ऑल ये पिट्यूटरी ग्लैंड, ये पूरा आपने एक्सप्लेन करना है हाइपोथैलेमस तक। फिर नेक्स्ट पेज की जाने बातें हैं, फिर आपने ये पूरा लिखना है मोस्ट ऑफ द वर्टिब्रेट्स यहाँ से लेके, और फिर ये सारा जो नीचे आ रहा है A D H, oxytocin, gigantism, acromegaly, और फिर ड्वार्फिज्म जो है, ड्वार्फिज्म थर्ड है और उसका आंसर भी नेक्स्ट पे है। और ये जब ड्वार्फिज्म का आप लिख देंगे तो यहाँ तक चाइल्डहुड तक आपका जो कंप्लीट ये आंसर है वो हो जाएगा। तो हमारा अब ये भी, ये वाला सवाल भी हो चुका pituitary gland as master gland, तो इसके आगे भी हम लोग टिक कर देते हैं। फिर चैप्टर नंबर टू में आ जाता है describe locomotion in jellyfish, starfish and earthworm. तो आए हम इसके आंसर की जाने बढ़ते हैं। अच्छा, तो आपका नेक्स्ट क्वेश्चन है describe locomotion in jellyfish, earthworm and starfish. तो सबसे पहले तो लोकोमोशन की आपने डेफिनेशन लिखनी है कि लोकोमोशन होता क्या है। तो movement of shifting of the whole body from one place to another, और जब पूरी बॉडी जब शिफ्ट होती है या मूव करती है एक प्लेस से दूसरी प्लेस पर, एक जगह से दूसरी जगह पर, तो उसको क्या कहा जाता है, लोकोमोशन कहा जाता है। तो तीन चीज़ों में हमने लोकोमोशन को डिस्क्राइब करना है, फर्स्ट जेलीफिश में, अर्थवॉर्म में एंड स्टारफिश में। तो locomotion in first of all लोकोमोशन इन जेलीफिश, तो वो कैसे लोकोमोट करती है जेलीफिश, ये आपने बताना है। तो इसका एक अम्ब्रेला शेप्ड बॉडी होती है which floats freely on water और swim by contraction of muscle cells, muscle cells को कॉन्ट्रैक्ट करके, और इनका एक जेट प्रोपल्जन इफेक्ट भी होता है जो कि आप अपने आंसर में भी देख सकते हैं। ये लोकोमोशन इन जेलीफिश लिखना है। फिर आपने क्या करना है, फिर आपने लोकोमोशन इन अर्थवॉर्म लिखना है। तो ये लंबा चौड़ा जो आंसर है ये द लोकोमोशन से लेकर यहाँ बॉडी वॉल तक, यहाँ तक आपने लोकोमोशन इन अर्थवॉर्म को एक्सप्लेन कर देना है। फिर जो लास्ट है हमारे पास, लास्ट आता है लोकोमोशन इन स्टारफिश। तो लोकोमोशन इन स्टारफिश की जानिब आते हैं। तो ये आपने पूरा लिखना है, आपके सामने आंसर मौजूद है एम्प्यूला एंड फिर ये नेक्स्ट पेज की जानिब आ जाते हैं। In the bottom part is called sucker. तो इसका जो इसका जो बल्ब के नाल टाइप होता है तो उसको एम्प्यूला कहा जाता है, और जो सबसे नीचे वाला पार्ट होता है उसको सकर कहा जाता है स्टारफिश के अंदर, जिसकी वजह से ये लोकोमोट करता है। फिर मैकेनिज्म इनका क्या होता है कि एम्प्यूला कॉन्ट्रैक्ट होता है और जो ट्यूब फीट है तो वो वो लेंथन हो जाती है या लंबी हो जाती है। फिर जो सकर है वो ज़मीन के साथ या किसी भी ऑब्जेक्ट के साथ अटैच होता है और फिर सकर कॉन्ट्रैक्ट करता है। ये मतलब ये सारा मैकेनिज़्म है, मैं डिटेल एक्सप्लेनेशन नहीं कर रहा क्योंकि ये वीडियो जल्दी ख़त्म भी करनी है। तो ये आपका यहाँ तक ये आंसर, ये जो लिखा हुआ है ना कि losing the grip and starfish is pulled forward, तो यहाँ तक आपका आंसर हो जाता है। तो यहाँ तक आप लिख लेंगे तो आपका कंप्लीट आंसर हो जाएगा और हंड्रेड परसेंट आप मार्क्स लेने के काबिल हो जाएंगे। तो अब ये भी हमारा हो गया locomotion, locomotion in jellyfish, starfish and earthworm, ये भी हो गया। और अब नेक्स्ट जो सवाल है आपके पास है process of excretion in planaria, earthworm and cockroach. तो प्लेनेरिया, अर्थवॉर्म और कॉकरोच के अंदर एक्सक्रीशन कैसे होती है वो बताना है। तो आए हम इसके इसके आंसर की जानिब बढ़ते हैं जो कि चैप्टर नंबर वन में है। तो ये आपके सामने इसका आंसर आ गया है। एक्सक्रीशन क्या होती है, describe the process of excretion in planaria, earthworm and cockroach. तो एक्सक्रीशन क्या होती है और प्रोसेस बताना है पूरा कि प्लेनेरिया में कैसे एक्सक्रीशन होती है, अर्थवॉर्म में कैसे होती है और कॉकरोच में कैसे होती है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम एक्सक्रीशन को डिफाइन करते हैं। तो हार्मफुल जो नाइट्रोजनस सब्सटेंस होती है उन्हें बॉडी से निकालने के प्रोसेस को एक्सक्रीशन कहा जाता है। ये तो आपको भी पता होगा, बाकी ये सारा जो आंसर है आप देख सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमने तीन चीज़ें करना है ना, प्लेनेरिया, अर्थवॉर्म एंड कॉकरोच। तो सबसे पहले हम लोग प्लेनेरिया का देखते हैं कि प्लेनेरिया में एक्सक्रीशन कैसे होती है। तो ये देखें, ये आपके सामने आंसर है।
मैं पूरे आंसर को विजिबल कर रहा हूँ, आहिस्ता आहिस्ता ऊपर लेके जा रहा हूँ ताकि आप सारा देख सकें। और जब आप अभी देखें, अभी आप वीडियो को पॉज करेंगे तो आपके लिए बहुत ज़्यादा वो होगा, नुकसान होगा, क्योंकि आप चीज़ों को सही से समझ नहीं पाएंगे। अगर एक ही फ्लो में पहले समझ लेंगे और देखें, पहले एक काम करते हैं, ऐसा नहीं करना कि समझना भी है और साथ साथ लिखना भी है, तो ऐसे पूरी खिचड़ी पक जाएगी आपके दिमाग में। सबसे पहले आप पूरा कंप्लीट समझ लें, बाद में आपके पास टाइम ही टाइम है। ये वीडियो आपके हाथों से कहीं भी नहीं जा रही, ये आपके पास ही रहेगी वीडियो, आप जब चाहे इसको लिख सकते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल समझ लें, बाद में आराम से बैठ के लिख लीजिएगा, ठीक हो गया। और सबसे पहले एक्सक्रीशन प्लेनेरिया है और इसको देख लें। और एक और बात मैं बताता चलूँ कि मैंने देखें ये सारा मैंने खुद लिखा है अपनी राइटिंग से, आपको पता है कि ये मेरी राइटिंग है। तो मैंने इतने देखे, इतने लंबे लंबे सवाल शॉर्ट के लॉन्ग के, मैंने खुद आप लोगों के लिए अपने हाथों से बैठ के लिखे हैं। बहुत टाइम लगा इसको लिखने में, तकरीबन मैं पूरा पूरा दिन बैठ के मैं लिखता रहा हूँ। तो देखिए मैं आपके लिए इतनी मेहनत कर रहा हूँ ना, तो अगर फिर आप सब्सक्राइब नहीं करते या आगे से कोई सपोर्ट ही ना शो करते तो बहुत दुख होता है कि मैं इतनी ज़्यादा आप लोगों के लिए वो कर रहा हूँ, आपकी हेल्प कर रहा हूँ, अपने रातों की नींदें ख़राब कर रहा हूँ, उसके बावजूद भी अगर आप सपोर्ट नहीं करते। क्योंकि मैं वैसे भी पढ़ाता हूँ, मैं सिर्फ ऑनलाइन नहीं पढ़ा रहा, मैं और भी स्टूडेंट्स को पढ़ाता हूँ। तो जब आप नहीं सब्सक्राइब करते, नहीं सपोर्ट शो दिखाते, तो बहुत दुख होता है कि मैं इतनी मेहनत कर रहा हूँ। अगर अगर आप देखें सपोर्ट नहीं शो करेंगे ना, तो एक टाइम ऐसा होगा कि मैं डिसहार्ट होकर मैं यूट्यूब लीव कर दूँगा और फिर आप लोगों के लिए कोई भी देखें यूट्यूब में पूरी यूट्यूब में आपको ऐसा कोई भी नहीं देगा, कोई भी आपको ऐसे आ, लिखे हुए कॉपी पे बाकायदा आंसर्स नहीं प्रोवाइड कोई भी करेगा। मुझे कोई भी आप दिखा दें टीचर, अगर करेगा तो मैं यूट्यूब छोड़ दूंगा। अगर आप मुझे दिखा दें कि कोई ऐसे आपको एक एक सवाल का डिटेल आपको आंसर दे रहा है, तो खुदारा अपना सपोर्ट शो किया करें और चैनल को सब्सक्राइब लाजमी करें। इससे मुझे मोटिवेशन होती है ताकि मैं ऐसे जितने भी सब्जेक्ट के Target Paper हैं सबके मेरे पास आंसर्स मैं लिखूं और आपको प्रोवाइड करूं। तो लाजमी अपना सपोर्ट शो किया करें। तो ये देखें एक्सक्रीशन इन प्लेनेरिया है, तो प्लेनेरिया का एक्सक्रीशन ये बहुत एक लंबा चौड़ा सवाल है। तो अब नेक्स्ट पेज की जाने पड़ते हैं, आपको पता है कॉपी यहाँ पर पेज ख़त्म हो गया और यहाँ पर जाकर फॉर्म ऑफ हाइपरटोनिक सॉल्यूशन, यहाँ पर जाकर प्लेनेरिया की एक्सक्रीशन ख़त्म हुई। फिर एक्सक्रीशन इन अर्थवॉर्म की बात आती है, तो यहाँ ये अर्थवॉर्म पर सबसे पहले एक्सक्रीशन इन अर्थवॉर्म बताना है। और ये पता है ये जो एक्सक्रीशन करते हैं वो नेफ्री वो नेफ्रीडियम से करते हैं। तो नेफ्रीडियम से कैसे करते हैं, तो नेफ्रीडियम होता क्या है, तो ये आपको बताना है। Nephridium consist of three parts, nephrostome, nephridium and nephridiopore. तीन पार्ट्स होते हैं नेफ्रीडियम के, एक बार फिर सुन ले, नेफ्रोस्टोम, नेफ्रीडियम एंड नेफ्रीडियोपोर। तो सबसे पहले फिर आपने नेफ, नेफ्रोस्टोम डिफाइन करना है, फिर मेन पार्ट ऑफ नेफ्रीडियम बता बताना है, कॉइल ट्यूबुलर पार्ट होता है, ब्लैडर होता है, फिर कॉइल ट्यूबुलर पार्ट को आपने एक्सप्लेन करना है, ये सारा आपके सामने लिखा हुआ है, ठीक है। तो फिर आपने ब्लैडर को एक्सप्लेन करना है। फिर थर्ड पे आ जाता है आपके पास नेफ्रीडियोपोर। तो यहाँ पे जाके आपका एक्सक्रीशन इन अर्थवॉर्म ख़त्म होता है, excreted out of the body, यहाँ पर एक्सक्रीशन इन अर्थवॉर्म ख़त्म होता है। नेक्स्ट जो थर्ड है, थर्ड एंड लास्ट, वो है आपका एक्सक्रीशन इन कॉकरोच। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, एक्सक्रीशन इन कॉकरोच को करना है आपने सारा एक्सप्लेन। तो ये यहाँ देखे पूरा आपके सामने आंसर है। हम नेक्स्ट पेज की जाने बढ़ते हैं। नेक्स्ट पेज, तो यहाँ पे ऑल द नाइट्रोजनस ये सारा आ जाता है, excreted out of the body. यहाँ पे जाके एक्सक्रीशन इन कॉकरोच भी आपका आंसर जो है वो ख़त्म होता है। तो इसी तरह हमने ये वाला सवाल भी कर लिया। तो Target Paper की जानिब बढ़ते हैं। तो इसके सामने हम लोग टिक लगा देते हैं किधर थे, जेलीफिश स्टारफिश हो गया, एक्सक्रीशन वाला भी हमने कंप्लीट कर लिया, ठीक हो गया। फिर आ जाते हैं structure and function of human brain. तो structure and function of human brain की जानिब बढ़ते हैं। चैप्टर नंबर थ्री का जो सवाल है, तो ये आपके सामने आंसर आ गया है, describe the structures and functions of human brain. तो सबसे पहले आपने ह्यूमन ब्रेन का बताना है कि बेसिकली ये तीन पार्ट्स के अंदर डिवाइडेड होता है ह्यूमन ब्रेन, जैसे कि fore brain, mid brain and hind brain. तो फोर ब्रेन, सबसे पहले हम लोग फोर ब्रेन को एक्सप्लेन कर देते हैं। तो जो फोर ब्रेन होता है, याद रखिएगा, वो ब्रेन का सबसे लार्जेस्ट पार्ट होता है और ये दो हिस्सों में डिवाइड होता है, टेलेंसेफेलॉन और डाइएनसेफेलॉन। फिर आपने टेलेंसेफेलॉन को एक्सप्लेन करना है और जो टेलेंसेफेलॉन है वो मज़ीद दो चीज़ों पर कंसिस्ट करता है। इसमें टू दो सेरिब्रल हेमिस्फेयर होते हैं या सेरिब्रम होते हैं। तो सबसे पहले आपने सेरिब्रल हेमिस्फेयर को डिस्क्राइब करना है, फिर सेरिब्रल कॉर्टेक्स को आपने डिस्क्राइब करना है। और ये जो सेरिब्रल कॉर्टेक्स है वो भी मज़ीद चार चार चीज़ों में डिवाइड होता है, जैसे कि frontal lobe, parietal lobe, temporal lobe और ऑक्सीपिटल लोब। तो इन चारों लोब्स को आपने फिर से एक्सप्लेन करना है। सबसे फ्रंटल लोब की हेडिंग और उसका उसको एक्सप्लेन करना है, पैराइटल लोब की हेडिंग फिर एक्सप्लेन करना है, टेम्पोरल लोब की हेडिंग और उसको एक्सप्लेन करना है, एंड then occipital lobe और उसको आपने एक्सप्लेन कर देना है। अब नेक्स्ट पेज की जानिब बढ़ते हैं। फिर आ जाता है डाइएनसेफेलॉन। ये जो था हमने पूरा अभी तक हमने ये टेलेंसेफेलॉन का पढ़ा था और अभी जो डाइएनसेफेलॉन है वो भी दो चीज़ों में मुश्तमिल है, एक थैलेमस है और सेकंड लिम्बिक सिस्टम। तो फर्स्ट ऑफ ऑल थैलेमस को हेडिंग डाली और उसको एक्सप्लेन कर दिया, एंड then limbic system की हेडिंग डालते हैं और उसको हमने एक्सप्लेन कर दिया। फिर आ जाता है हाइपोथैलेमस, जो कि ब्रेन का एक और पार्ट है जिसको थर्मोस्टेट ऑफ द बॉडी कहा जाता है। और ये कौन-कौन सी मतलब कि कौन कौन से फंक्शन से कंसर्न करता है, टेम्परेचर से, बॉडी टेम्परेचर से, थर्स्ट मतलब प्यास से, आपके ब्लड प्रेशर से, और आपकी भूख को कौन कंट्रोल करता है, हाइपोथैलेमस कंट्रोल करता है। फिर अमाइगडाला करते हैं और ये आपको जो दर्द होती है और आपको जो सुकून मिलता है, प्लेजर मिलता है, and it is also concern with sexual function. और जो सेक्सुअल जो आपका डिज़ायर्स होती हैं या कोई सेक्सुअल फंक्शंस होते हैं, वो सारे जो दिमाग में लाने वाला जो काम है ये अमाइगडाला का होता है। फिर हम हिप्पोकैम्पस की जानिब बढ़ते हैं तो हिप्पोकैम्पस में है it is concern with long term memory. और जो आपकी लॉन्ग टर्म मेमोरी होती है ना, कोई आपको पता होगा कि, कि कुछ ऐसी बातें होती हैं कि हम बचपन से ही हमें याद रहती हैं, बचपन वाली सारी बातें हमें जो याद होती हैं वो सारी बातें किधर हमारे फीड होती हैं, वो हिप्पोकैम्पस के अंदर फीड होती हैं। फिर जाके हमारे पास आता है मिड ब्रेन। तो जो मिड ब्रेन होता है वो वो बहुत छोटा पार्ट होता है ह्यूमंस के अंदर। It collects the sensory information from spinal cord and relate to fore brain. ये जो सेंसरी इंफॉर्मेशन है वो स्पाइनल कॉर्ड से फोर ब्रेन तक लेके जाना किसका काम होता है, मिड ब्रेन का काम होता है। फिर जो हाइंड ब्रेन है, हाइंड ब्रेन भी चार पार्ट्स में होती है divided, medulla oblongata, pons, cerebellum और रेटिकुलर फॉर्मेशन। और फिर हाइंड हाइंड ब्रेन का हम पढ़ लेते हैं। और हाइंड ब्रेन में जो सबसे पहले है ए भी मेड्यूला ऑब्लोंगेटा, हेडिंग डालनी है और उसको एक्सप्लेन करना है। फिर पॉन्स की हेडिंग डालनी है, उसको एक्सप्लेन करना है। सेरिबेलम की हेडिंग हेडिंग दे के आपने एक्सप्लेन करना है एंड then reticular formation को आपने एक्सप्लेन करना है। तो यहाँ पे जाके आपका जो आंसर है, जो human draw the structure and function of human brain, आपने यहाँ पे जाके आपका ये सवाल जो है वो कंप्लीट हो जाता है। तो हम अपने Target Paper की जानिब बढ़ते हैं। तो हमने ये वाला सवाल भी किधर गया, किधर गया, structure and function of human brain, ये भी हमने सॉल्व कर लिया। और अब जो आता है मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल, development of chick up to gastrulation, अब इसके आंसर की जानिब बढ़ते हैं। तो भाई development of chick up to gastrulation, तो सबसे पहले आपने क्या करना है, सबसे पहले आपने इंट्रोडक्शन पढ़ना है, इंट्रोडक्शन लिखना है। तो ये जो हैन का जो एग होता है, मुर्गे का जो एग होता है वो पॉलीलेसिथल टाइप का होता है, क्योंकि उसके अंदर बहुत ज़्यादा अमाउंट में यॉक होती है, मतलब कि जर्दी होती है। अगर इसके हिसाब से, इसके कंपैरिजन में अगर दूसरे अंडे देखे जाएँ तो उसमें जर्दी कम होती है। और जो लिविंग पार्ट होता है यॉक का, वो सिर्फ और सिर्फ अपर पार्ट होता है, जिसको हम लोग कहते हैं ब्लास्टोडिस्क या जर्मिनल डिस्क। तो इंट्रोडक्शन के बाद आपने ये क्लीवेज नहीं लिखना, मैं आपको बताता हूँ इसके बाद आपने क्या लिखना है।
एक सेकेंड, हाँ, तो इसके बाद आपने ये डायग्राम बनानी है, जो हैन का एग होता है उसकी लेबल डायग्राम बनानी है। तो ये डायग्राम आपके सामने बनी हुई है और इसको बनाने का तरीका भी एक डिटेल वीडियो आएगी जिसमें मैं आपको बताऊंगा कि ये जो हैन का अंडा है ये कैसे कैसे आपने बनाना है। फ़िलहाल के लिए मैं आपको ये दिखा रहा हूँ। और ये आपने सबसे पहले आपने हैन का अंडा बना लेना है। फिर हम लोग दोबारा पीछे चलते हैं, अब इधर आते हैं। तो इंट्रोडक्शन अब मैं आपको बता रहा हूँ। देखिए आपने अगर आप वीडियो सुन रहे हैं ना अच्छे से तो आपको समझ आ जाएगी कि मैं क्या बोल रहा हूँ। आप किसी भी कन्फ्यूजन का शिकार नहीं रहेंगे और जो स्किप कर रहे हैं तो वो हैन का अंडा छोड़ देंगे और जिसकी वजह से उनको बहुत ज़्यादा उनके मार्क्स डिडक्ट होने के चांसेस हैं और बिल्कुल होंगे भी। जो डायग्राम है उसकी बहुत ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा उसकी नीड होती है और मार्क्स भी तीन चार मार्क्स कट जाते हैं अगर आप डायग्राम ना बनाएं। फिर इसके क्लीवेज है, क्लीवेज में जो होता है इसमें डायग्राम में आपको बता देता हूँ। फर्स्ट टू क्लीवेज, देखिए क्लीवेज होता है, क्लीवेज का मतलब होता है कि टूटना, ठीक है। तो फर्स्ट टू क्लीवेज होती हैं, जैसे कि ये देख सकते हैं ना, पहली क्लीवेज ये देखें, ये गोल एक जर्दी है या अंडा समझ लें, तो एक क्लीवेज ये ऐसे हो गई और ये सेकंड क्लीवेज हो गई। फिर थर्ड क्लीवेज में क्या होता है, that third cleavage occurs at horizontal plane which result in the formation of eight cells. फिर जैसे आठ बीच में से होएगी, अगर जैसे मैं बीच में से लाइन लगा दूंगा ना तो फिर आठ सेल बन जाएंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, आठ सेल बन जाएंगे। और जो रिमेनिंग क्लीवेज है फिर इतनी ज़्यादा तोड़ फोड़ होगी तो ऐसे ऐसे बहुत ज़्यादा क्लीवेज हो जाएगी और बिल्कुल बॉक्स छोटे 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 आपको सेल्स नज़र आएंगे। ठीक हो गया। बाकी ये जो आंसर्स हैं ये आप देख सकते हैं। फिर बाद में क्या होता है, मॉड्यूला स्टेज जो होता है ना उसमें एक मलबरी की शेप की आपके सामने मलबरी का शेप बन जाता है और इस स्टेज को क्या कहा जाता है, मॉड्यूला कहा जाता है। फिर ये आप देख सकते हैं जैसे ये शेप बन गई ना, ये ये मलबरी के टाइप की शेप है, ये आपने बनानी है। ठीक हो गया। फिर ब्लास्टुला स्टेज पे आ जाते हैं। ब्लास्टुला स्टेज में क्या होता है, ब्लास्टुला स्टेज में ये जो दो हिस्से हैं वो अलग अलग होना शुरू हो जाते हैं। जो अपर लेयर होती है उसको एपीब्लास्ट कहा जाता है, मिडल लेयर को ब्लास्टोसील कहा जाता है और जो लोअर लेयर होती है उसको हाइपोब्लास्ट कहा जाता है। फिर जो ब्लास्टुला स्टेज के बाद आती है गैस्ट्रुला स्टेज। तो गैस्ट्रुला स्टेज पे क्या होता है, जो दो जो ऊपर वाली लेयर एपीब्लास्ट होता है और हाइपोब्लास्ट होता है वो जो होते हैं वो अलग अलग हो जाते हैं। और ये बाकी आप लेबलिंग देख सकते हैं, ये सारी आपने लाजमी ये डायग्राम के अंदर बनानी है, तभी जाकर आपको फुल मार्क्स मिलेंगे। और बाकी ये जो मैकेनिज़्म है ये आपने लिख लेना है, तो आपके जो मार्क्स हैं ये तो आप भूल ही जाना कि कोई भी एग्जामिनर चाह कर भी ये मार्क्स नहीं काट सकता, आपने इतना अच्छा आपने इसको एक्सप्लेन किया है और ये जो डायग्राम्स हमने बनाई हैं साथ साथ, ये भी मैं आपको बनाने का तरीका लाजमी एक अलग से वीडियो आएगी जिसमें मैं आपको एक डिटेल में एक एक सवाल आपको एक्सप्लेन किया करूँगा। तो अभी के लिए आपको ऐसे मुख्तसर से एक्सप्लेनेशन दे रहा हूँ ताकि जो ड्यूरेशन है वीडियो की वो कम से कम तर रहे। तो अब आप जब बढ़ते हैं अपने Target Paper की जानिब, क्योंकि हमने ये वाला भी जो सवाल है वो भी कंप्लीट कर लिया है, chick development of chick up to gastrulation, तो जिसके सामने भी हम लोग टिक लगा देते हैं। तो ये जो पूरा पेज है ना, मैं जूम आउट करता हूँ, ये जो ये जो पूरा पेज है इसकी हमने डिटेल जितने भी सवालात हैं वो कर लिए हैं। नेक्स्ट पेज की जाने पड़ते हैं, अभी तो और भी डिटेल सवालात हैं, अभी तीन सवालात और हैं। तो Lamarck's theory and its objection की जानिब बढ़ जाते हैं, तो आए हम इसके आंसर की जानिब बढ़ते हैं। तो ये जो सवाल है ये कुछ इस तरह से बन के आता है कि describe evolution, discuss Lamarck's theory and the objection raised against it. आपने एवोल्यूशन को डिफाइन करना है और फिर लेमार्क्स थ्योरी को डिस्कस करना है और जो इस पर ऑब्जेक्शंस लगाए गए हैं वो भी आपने बताने हैं। ये भी एक डिटेल का सवाल है जो कि चैप्टर नंबर टेन एवोल्यूशन में से है। तो सबसे पहले आपने ऑर्गेनिक एवोल्यूशन की आपने डेफिनेशन लिख देनी है, फिर आपने इंट्रो इसमें लेमार्क थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन को अच्छे से एक्सप्लेन करना है। सबसे पहले आपने इंट्रोडक्शन बताना है कि किसने लिखी, तो एक फ्रेंच ज़ूलॉजिस्ट थे जीन बैप्टिस्ट डे लेमार्क, और उन्होंने अपनी फ़िलासफ़ी ज़ूलॉजिक जो बुक थी उसमें अपनी ये जो लेमार्क्स थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन है उसको पेश किया था, जिसको लेमार्कियन थ्योरी भी कहा जाता है। मुख्तसर मुख्तसर आपको एक्सप्लेनेशन कर रहा हूँ ताकि आपको अच्छे से समझ आ जाए। तो पॉस्टुलेट्स इसके क्या थे? पॉस्टुलेट्स, पहला पॉस्टुलेट था effects of environment, second use and disuse of organ, third था इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर। तो पहला इसको एक्सप्लेन करते हैं effects of effects of environment. तो लेमार्क का क्या बिलीफ था? That some animals under the change of environment needs new characters, new organs to better meet with the change situations for food, habits, physiological और शेल्टर सीकिंग। तो लेमार्क समझता था कि सॉरी एनवायरनमेंट के मुताबिक कोई भी अगर स्पीशीज़ होता है तो उसमें एनवायरनमेंट के मुताबिक एक न्यू ऑर्गन्स की एडिशंस हो जाती हैं। और फिर use and disuse of organ अगर आपको पता होगा, इसको मैं एक्सप्लेन वैसे ही कर देता हूँ बगैर पढ़े। तो यूज़ अगर इसने एक ना जिराफ की एग्जांपल दी थी कि अगर जिराफ ज़्यादा अपनी ऑर्गन को यूज़ करता है तो उसकी मतलब कि पहले ये बता रहा था कि जैसे घोड़ों की या गधों की गर्दन होती है ना छोटी सी, तो जिराफ की भी वैसे ही गर्दन होती थी। तो अभी आपको पता है कि जिराफ की कितनी ज़्यादा लंबी है, तो लेमार्क का ये मानना था तो जैसे कि ये लोग पत्ते खाते थे तो दरख्तों से अपनी गर्दन ऊपर करके जब ये लोग पत्ते खा रहे होते थे तो ये मतलब कि कंटिन्यूसली जब इनका इनकी गर्दन का बहुत ज़्यादा यूज़ हुआ तो इस वजह से इनकी जो वो जो गर्दन है वो डेवलप हो गई। और डिसयूज़ ऑफ ऑर्गन का ये उसने एग्जांपल दी थी कि जो सांप हैं वो उनके भी छिपकली की तरह हाथ और पैर होते थे, और क्योंकि वहाँ पे जो आपको पता है कि दीगर जो एनिमल्स होते हैं डेंजरस, तो उनसे छुप के ये एक गोल में या वो एक होल के अंदर छुप जाते थे और ये लोग अपने ज़्यादा हाथ पैर का इस्तेमाल नहीं करते थे। तो यही वजह है कि सांप के हाथ और पैर नहीं होते। ये लेमार्क ये लेमार्क का बिलीफ था। वैसे हमें तो पता है कि हम देखें, हम जितने भी यहाँ पे मजहबी लोग हैं तो सबको पता है कि शैतान के या सांप के हाथ पैर क्यों नहीं होते। तो ये सिर्फ और सिर्फ एक लेमार्क का है बिलीफ, तो ये हमें पढ़ना पड़ेगा क्योंकि ये हमारे सिलेबस में शामिल है, use and disuse of organ. और फिर जो थर्ड पॉस्टुलेट्स था वो है इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड करेक्टर्स और ऑफस्प्रिंग कैन इनहेरिट। अच्छा, तो इसमें इसने ऐसा बोला था कि ऑफस्प्रिंग जो है वो अपने माँ बाप से जो करेक्टर्स है वो एक्वायर करता है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर जैसे माँ अगर बाप अगर जिम जाता है, फिट है, और माँ भी अगर फिटनेस करती है, एक्सरसाइजेस करती हैं, तो जो उनका बेटा होगा वो वो भी शेप में पैदा होगा और जब उसके भी जो जेनेटिक्स हैं वो अच्छे होंगे। और ये बिल्कुल सही बात भी है, अगर माँ बाप अगर फिटनेस करते हैं, अगर एक्सरसाइजेस करते हैं, तो जो आगे उनके ऑफस्प्रिंग्स होते हैं या बच्चे होते हैं उनकी भी जेनेटिक्स बहुत अच्छी होती है, वो बचपन से ही बिल्कुल शेप में होते हैं। तो ये था इनहेरिटेंस ऑफ एक्वायर्ड कैरेक्टर्स। बाकी आप जिसके इसका जो आंसर है वो आप देख सकते हैं। फिर एग्जांपल्स देख लेते हैं ना, तो evolution of neck and forelimbs of giraffe मैंने आपको बता दिया, disappearance of limbs in snake ये भी मैंने आपको बता दिया। फिर evolution evolution of loss of teeth in whale, अब आपको पता है कि वेल पानी में रहती है तो उसके दांतों का कोई काम नहीं होता, तो इसलिए वेल के लॉस ऑफ टीथ हुए। फिर एवोल्यूशन ऑफ कीवी, कीवी की क्या एवोल्यूशन थी, और एवोल्यूशन ऑफ मॉडर्न हॉर्स क्या थी, तो ये सारी आपको ये आपने लिख लेनी है जो एग्जांपल्स लेमार्क ने दी थी अपने उस पर, अपनी लेमार्क थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन पे। और फिर आ जाता है ऑब्जेक्शंस। तो ऑब्जेक्शंस क्या क्या उठे लेमार्क पर, तो ये मैं आपको नहीं मैं एक्सप्लेन कर पाऊँगा क्योंकि टाइम बहुत ज़्यादा होता जा रहा है। तो ये आपको पता है कि जैसे फॉर एग्ज़ाम्पल लेमार्क ने ये बोला था ना कि कि जो माँ जो बच्चे हैं वो माँ बाप से इनहेरिट करते हैं। अब जैसे फॉर इसमें वो इसमें ऑब्जेक्शन पता है क्या उठे, क्योंकि इंटरेस्टिंग है तो मैं आपको थोड़ा सा समझा देता हूँ। तो इसमें ऑब्जेक्शन एक तो ये उठा कि अगर फॉर एग्जांपल खुदा ना खास्ता किसी माँ बाप का जैसे एक्सीडेंट होता है, उनकी टांगें कट जाती हैं या हाथ कट जाते हैं, तो जो उनका बच्चा पैदा होता है, बच्चे पैदा होते हैं, तो वो तो बिल्कुल ठीक पैदा होते हैं। अब जैसे माएँ जो माएँ या आजकल तो लड़कों में भी बहुत ज़्यादा वो लड़कियों वाले रुझान हो गए हैं। अगर कोई लड़का वो <laughs> ये मेरा कोई स्टूडेंट होगा तो जिसने कान छिदवाए तो भाई लड़कियों वाले शौक़ हैं, इसको छोड़ दें। तो जैसे लड़कियां तो आपको पता है कि कान छिदवाना उनका काम होता है और नाक भी छिदवाती हैं। फिर आपको पता है कि तो उसके अंदर तो उनके जो बच्चे होते हैं उनके अंदर तो नहीं, उनमें नाक या आँख छिदे हुए होते। तो ये भी एक बड़ा अच्छा एक ऑब्जेक्शन था। और कुछ फैमिलीज जो होती है वो सरकमसीजन परफॉर्म करती हैं। सरकमसीजन अगर आपको नहीं पता तो सरकमसीजन क्या होता है? सरकमसीजन होता है ख़तने, जो बेबी बॉय के जो ख़तने करवाते हैं तो वो होते हैं अगर बाप के ख़तने हुए हों तो ऐसा तो नहीं होता कि जो बेटा पैदा हो उसके ख़तने पहले से ही हुए हों, पहले से ही मांस काटा हो। तो ये भी एक बड़ा अच्छा उनका वो था, ऑब्जेक्शन था। अब बाकी ये विजमैन की थ्योरी है जो कि बिल्कुल उसके अगेंस्ट जाती है। तो उसके ये तीन पॉस्टुलेट्स हैं। तो ये देखें, ये है ना विजमैन थ्योरी जर्मिनल कंटिन्यूटी, तो ये तीन पॉइंट्स है, ये आपने अच्छे से याद कर लेने हैं। और अब हम लोग बढ़ते हैं अपने वापसी Target Paper की जानिब, क्योंकि यहाँ पे जाके जो आपका आंसर है वो कंप्लीट हो जाता है। ये जो आकर ना लेमार्क थ्योरी ऑफ एवोल्यूशन, ये वाला आंसर भी आपका यहाँ पर जाकर कंप्लीट हो जाता है। तो ये जो है Lamarck theory and its objection, इस पर भी हम लोग टिक लगा देते हैं। तो पीछे दो आंसर्स बच गए। तो explain various stages of menstrual cycle, तो हम इसकी जानिब बढ़ते हैं। तो ये स्क्रीन के सामने आपके पास है मेंस्ट्रुअल साइकिल का, ये इसका जो आंसर है, सॉरी क्वेश्चन जो है वो कुछ इस तरह से बन के आता है कि describe menstrual cycle including its different phases and hormones controlling them. तो मैं मेंस्ट्रुअल साइकिल क्या होती है, सबसे पहले आपने डेफिनेशन लिखनी है। तो मेंस्ट्रुअल साइकिल ये होती है जो the cycle which prepares a uterus for a possible pregnancy is known as menstrual और यूट्रीन साइकिल। तो याद रखिएगा कि मेंस्ट्रुअल साइकिल को यूट्रीन साइकिल भी कहा जाता है, जो यूट्रस को प्रेगनेंसी के लिए प्रिपेयर करती है साइकिल, तो उस पूरी साइकिल को क्या कहा जाता है, मेंस्ट्रुअल साइकिल कहा जाता है। और ये जो साइकिल है ये जब जो थर्टीन इयर्स जब होती है गर्ल की, जब किसी भी लड़की की जब थर्टीन इयर्स होती है तब इसको जब तब ये स्टार्ट होती है थर्टीन इयर्स में मेंस्ट्रुअल साइकिल। मतलब कि जो, जो गर्ल होती है तो वो थर्टीन इयर्स में मदर बनने के काबिल हो जाती है और and stops at menopause around the age of fifty. और जब तकरीबन पचास साल तक उम्र हो जाती है किसी भी खातून की तो ये जो मेंस्ट्रुअल साइकिल है ख़त्म हो जाती है। मतलब कि मतलब कि फिर पचास साल के बाद जब इस वो मेंस्ट्रुअल साइकिल ख़त्म हो जाती है तो जो वुमेन है वो वो बच्चा पैदा नहीं कर सकती, जिसको मीनोपॉज कहा जाता है। तो this cycle last about twenty eight days, it consist of four phases, चार फेजेस हैं। तो ये ट्वेंटी एट डेज़ तक लास्ट करती है मंथली, तो मंथली ट्वेंटी एट डेज़ के तक लास्ट करती है ये चीज़, ठीक है। फिर वन पे आ जाता है मेंस्ट्रुएशन फ़ेज़ और एम फ़ेज़। जो पहला फ़ेज़ है ये याद रखेंगे, इसमें चार फेजेस होते हैं। पहला फ़ेज़ है मेंस्ट्रुएशन फ़ेज़ और एम फ़ेज़, सेकंड फ़ेज़ है फॉलिकल फ़ेज़ या एफ फ़ेज़, थर्ड फ़ेज़ है ओव्यूलेशन फ़ेज़ या ओ फ़ेज़ या और जो फोर्थ है वो है कॉर्पस ल्यूटियम फ़ेज़ और एल फ़ेज़। मतलब कि इसको M phase, F phase, O phase और एल फ़ेज़ भी कह सकते हैं। सबसे पहले मेंस्ट्रुएशन फ़ेज़ के बारे में आते हैं। तो ये मेंस्ट्रुएशन फ़ेज़ जितना भी देखें मैं एक्सप्लेन कंप्लीट नहीं कर सकता। तो ये मेंस्ट्रुएशन फ़ेज़ आपके सामने आ गया, पहली हेडिंग इसकी हो गई। फिर नेक्स्ट जो आपके पास होगा वो फॉल फॉलिकल स्टिमुलेटिंग फ़ेज़ होगा, जिसको फॉलिकल फ़ेज़ या एफ फ़ेज़ कहा जाता है। ये सारा आपके सामने फॉलिकल फ़ेज़ लिखा है, ये आप सामने देख सकते हैं। फिर फॉलिकल फ़ेज़ के बाद क्या है, ओव्यूलेशन फ़ेज़ आपके पास आता है। ये पूरा यहाँ तक थ्री डेज़ तक यहाँ तक आपका हो गया। और फिर फोर्थ जो है वो कॉर्पस ल्यूटियम फ़ेज़ आता है और ये in this phase Graafian follicle is, फिर ये है converted into a gland known as corpus luteum which is pale yellow in colour. तो यहाँ से मतलब कि यहाँ तक मेंस्ट्रुअल फेज अकर्स, तो यहाँ पे जाके आपका ये वाला सवाल भी ख़त्म होता है। तो आए हम लोग फिर Target Paper की जानिब बढ़ते हैं, क्योंकि हमने ये वाला सवाल भी अपना कंप्लीट कर लिया। तो मेंस्ट्रुअल साइकिल इसके आगे भी हम लोग टिक लगा देते हैं कि ये भी हमने कंप्लीट कर लिया है। और बाकी जो एंड में आ जाता है वो बड़ा इंपॉर्टेंट है, reproductive sorry reproductive system of male और फीमेल। तो अब इसके जो लास्ट है हमारा क्वेश्चन, इसकी जानिब बढ़ते हैं, रिप्रोडक्टिव सिस्टम ऑफ मेल और फीमेल। तो सबसे पहले हम लोग मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम के सवाल की जानिब आ जाते हैं। तो जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है ये उसकी कंप्लीट डायग्राम है। अब ये देखने में आपको इतनी मुश्किल लग रही है ना कि आप बोलेंगे नहीं सर हम तो बना ही नहीं सकते। तो मैं इसकी कंप्लीट एक वीडियो आएगी इंशाल्लाह, तो उस पर इसके जितना भी ये डायग्राम है मैं आपको जब सिखाऊंगा तो आप हंड्रेड परसेंट ऐसी same to same neat and clean diagram बनाने के काबिल हो जाएंगे। और इसके सारे वो जो लेबलिंग है वो भी मैंने यहाँ पर लिखी है। तो ये मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की डायग्राम है डिटेल में। तो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम सबसे पहले आपने उसकी डायग्राम बना लेनी है, फिर आपने उसके बारे में लिखना स्टार्ट करना है। तो जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम होता है उसमें फॉलोइंग ऑर्गन्स होती हैं, a pair of testis, testis होते हैं, दो टेस्टिस होते हैं जिसको मेल गोनेड्स कहा जाता है। फिर सेकंड पर एपिडिडाइमिस, वास डिफरेंस, यूरिथ्रा और पीनिस, जहाँ से जो यूरिन है वो एक्सक्रीट आउट होता है। बाकी टेस्टिस के बारे में आपने बताना है तो टेस्टिस क्या होते हैं, वो क्या होते हैं, स्मॉल सॉलिड और ओवल बॉडीज़ होते हैं which are packed with tightly coiled seminiferous tubules. तो टेस्टिस जो होते हैं वो स्मॉल होते हैं, सॉलिड होते हैं और ओवल ओवल किस्म की बॉडीज़ होती हैं, जैसा कि आप उसमें देख भी सकते हैं। वो जो डायग्राम मैंने बनाई है मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो डायग्राम है, ये जो ओवल बॉडीज़ आप देख रहे हैं ना, ये टेस्टिस कहलाती हैं और ये जो टाइटली कॉइल्ड लाइनें आप नज़र आ रहे हैं ना, लाइनें लाइन्स नज़र आ रही हैं, तो ये सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स टाइटली पैक्ड की होती हैं। बाकी testis are present at the lower side of abdomen, जो एब्डोमेन की लोअर साइड होती है वहाँ पर टेस्टिस प्रेजेंट होते हैं और and lies between the thighs, और जो हमारी थाइज होती हैं उसके दरमियान ये जो टेस्टिस हैं ये होते हैं। Sperms are produced in testis, याद रखिएगा जो स्पर्म्स प्रोड्यूस होते हैं वो टेस्टिस में प्रोड्यूस होते हैं, तो ये एमसीक्यूज़ के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है कि 500 seminiferous tubules are present in testis. तो जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स है ना, जिनको टाइट, जो टेस्टिस को जिन्होंने टाइटली पैक किया हुआ है, तो टोटल 500 सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स प्रेजेंट होते हैं इन ईच टेस्टिस और sperms are produced by these tubules, और सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स से ही स्पर्म्स प्रोड्यूस होते हैं। बाकी एपिडिडाइमिस की बात करते हैं तो seminiferous tubules open into epididymis. जो सेमिनिफेरस ट्यूब्यूल्स हैं वो एपिडिडाइमिस में ओपन होते हैं और वहाँ से जो स्पर्म्स हैं वो टेस्टिस से एपिडिडाइमिस में वो खुलते हैं। ठीक हो गया। और फिर वास डिफरेंस की बारी आ जाती है, तो sperms leaves epididymis through a duct which is called vas deferens. तो जो एपिडिडाइमिस है वो कहाँ पर खुलता है, वो वास डिफरेंस में खुलता है। तो स्पर्म्स जो है वो एपिडिडाइमिस से वास डिफरेंस के अंदर ट्रैवल कर लेते हैं। फिर यूरिथ्रा की बारी आ जाती है। अब किधर है स्पर्म्स, अभी वास डिफरेंस के अंदर है, अभी वास डिफरेंस में है। फिर उसके बाद वास डिफरेंस से ओपन होके यूरिथ्रा में आ जाते हैं और यूरिथ्रा के बाद यूरिथ्रा जो ओपन सॉरी यूरिथ्रा जो ओपन होता है वो पीनिस में जाके ओपन होता है और यहाँ से जो यूरिन की जो एक्सक्रीशन है वो आपकी होती है। जब फॉर देखें ना, लिखा हुआ है ना, urinogenital duct which is a common tube for urine and sperm discharge. Urine और स्पर्म डिस्चार्ज के लिए जो होता है वो पेनिस होता है, यहाँ से डिस्चार्ज होता है। ठीक है। और बाकी ग्लैंड्स की बात आ जाती है, बहुत सा तीन किस्म के ग्लैंड्स होते हैं। प्रोस्टेट ग्लैंड होता है, काउपर्स ग्लैंड होता है, सेमिन सेमि और सेमिनल वेसिकल होता है। ये तीन किस्म के ग्लैंड्स होते हैं मेल के अंदर। ठीक हो गया। और बाकी मैं आपको डायग्राम एक्सप्लेन कर देता हूँ। सबसे पहले क्या बताया था कि ये जो स्पर्म्स होते हैं सबसे पहले प्रोड्यूस किधर होते हैं, टेस्टिस के अंदर प्रोड्यूस होते हैं। और जो टेस्टिस है फिर ये एपिडिडाइमिस में खुलता है। ये जो है ना, ये जो मैंने बनाया हुआ है, ये जो कॉयल तरह का, ये टेस्टिस है, जो ओवल शेप है, ये टेस्टिस है। तो यहाँ पर स्पर्म्स बने और ये जो है ना, ये एपिडिडाइमिस, ये मैंने जो लाइनिंग से बनाया हुआ है ये एपिडिडाइमिस है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल एपिडिडाइमिस में खुलता है, यहाँ पे एपिडिडाइमिस के अंदर स्पर्म्स आ जाते हैं, फिर स्पर्म्स यहाँ से ट्रैवल करके वास डिफरेंस, ये जो है ना पूरी ट्यूब आप देख रहे हैं तो ये वास डिफरेंस है। फिर यहाँ से एपिडिडाइमिस से वास डिफरेंस के अंदर आते हैं स्पर्म्स, आते हैं आते हैं आते हैं। फिर ऐसा होता है कि फिर आहिस्ता आहिस्ता यहाँ से आके ये पूरी ट्यूब से फिर यहाँ पे आते हैं, जो कि इसको क्या ये है एजैक्यूलेटरी डक्ट, यहाँ पे आते हैं और फिर यूरिथ्रा में आ जाता है। यूरिथ्रा में आने के बाद यहाँ से सीधा पीनिस में आता है और पीनिस से मैं यूरिन की बात भी कर रहा हूँ और स्पर्म्स का भी याद रखिएगा कि जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है इसमें जो रास्ता है स्पर्म्स के डिस्चार्ज होने का और यूरिन के डिस्चार्ज होने का एक ही जगह से होता है। और जब यहाँ से ये यूरि, ये यूरिथ्रा है, ये आप ट्यूब देख रहे हैं लंबी सी, ये यूरिथ्रा है, यहाँ पे स्पर्म्स आते हैं और फिर यहाँ से पीनिस के थ्रू स्पर्म्स वो जो हैं डिस्चार्ज आउट हो जाते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको कंप्लीट समझ आ गई होगी कि ये जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है ये कैसे काम करता है। अब देखें इसमें जो मेल एंड फीमेल है, तो इस साल के लिए जो मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम है वो ज़्यादा वो ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है इस साल के लिए। तो आपने क्या करना है, आपने सिर्फ और सिर्फ मेल मेल ही याद कर लें तो बहुत होगा, और बाकी आप फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की वो डायग्राम बना सकते हैं, क्योंकि पेपर में जो है ना आपका ऐसे सवाल आएगा कि आपने डिटेल में एक्सप्लेन करना है मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम विद डायग्राम, और साथ में वो लोग फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की सिर्फ और सिर्फ डायग्राम देंगे, तो आप सिर्फ और सिर्फ फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की डायग्राम आप बना सकते हैं। तो ये आपके सामने फीमेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम की डायग्राम है, तो ये आपने बनानी होगी। और अभी आपको ये भी बहुत ज़्यादा मुश्किल लग रही होगी, तो जब मैं आपको ये सिखाऊंगा तो आपको बिल्कुल हंड्रेड परसेंट आप श्योर हो जाएंगे और हंड्रेड परसेंट आप ये बनाने के काबिल हो जाएंगे। बाकी इसमें जो वो लेबलिंग है वो भी सारी हुई हुई है। तो यहाँ पे जाके हमारे जो लॉन्ग क्वेश्चन आंसर्स हैं 2ndyearzoology के जो Target Paper के हैं वो सारे कंप्लीट होते हैं। तो मुझे अभी देखें बहुत ज़्यादा ड्यूरेशन हो गई है। जो शॉर्ट क्वेश्चन आंसर्स हैं वो नेक्स्ट वीडियो में मैं अपलोड करूँगा। तो देखें मैंने इतने सारे आपके लिए डायग्राम्स बनाई, आपके लिए सारे वो सवालात लिखे हैं, उसके आंसर्स उसके आंसर्स सारे लिखे हैं, सारे आपको प्रोवाइड किए हैं। तो लास्ट में अपना सपोर्ट शो किया करें, बहुत मेहनत लगी, मैंने दिन रात एक करके सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए। देखें मुझे इससे कोई फ़ायदा नहीं है, मैंने आप लोगों के लिए सब कुछ किया, तो ये आपका फ़र्ज़ बनता है कि आप मुझे सपोर्ट करें, सपोर्ट शो करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा जो स्टूडेंट्स हैं वो इस चीज़ से फ़ायदा उठा सकें। और लाजमी सपोर्ट शो किया करें ताकि मैं ऐसे ही मोटिवेट होके दूसरे जो सब्जेक्ट्स हैं उसके भी Target Papers के सॉल्यूशन अपलोड करता रहूँ। तो।
आप लाजमी सपोर्ट से क्या करें और कमेंट सेक्शन में भी अपना फीडबैक दें कि आपको ये लेक्चर कैसे लगा। और तब तक फिर मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में, फिर जब हम लोग शॉर्ट क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। तो तब तक के लिए good bye and take care और देखते रहें Elezar Educational Academy.